Hello everyone, welcome to the channel GudiyaVlogs। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो आज तारीख है इकतीस दिसंबर और साल का आखिरी दिन है और दिन है संडे। तो बस मैं सुबह सुबह जो ना, आज मैंने कोई ब्लॉग शूट नहीं किया था, नाश्ता खाना सब हो चु नाश्ता खाना सब हो चुका था और मैं ना आज थोड़ी सी सिलाई करने बैठ गई थी। जो मेरी ननद जी मेरे लिए गिफ्ट वाला सूट लेके आई थी, उसको मैंने फिटिंग लगाया और पहन के देखा। आप बताइए आपको कैसा लगा? मुझे तो ठीक लगा, लेकिन इसका दुपट्टा ना थोड़ा सा प्लेन था, उसमें ना किनारी बिल्कुल प्लेन थी, तो मैंने सोचा इसमें कुछ करूँगी। आप बताइए मैं क्या करूँ इसमें, कमेंट बॉक्स में मेरे साथ ज़रूर बताइएगा। और ठंड थी बहुत। फिर उसके बाद ना दीदी आ गई थी, बड़ी वाली ननद जी, स्कूल से, क्योंकि आज स्कूल में बुला लिया गया था, छुट्टी हो गई थी, फिर भी कोई ऐसा प्रोग्राम रख दिया था गवर्नमेंट ने कि उसमें जाना पड़ा था। तो दीदी आई थी, तो फिर मैं उनके लिए बस चाय बनाने के लिए किचन में आ गई थी। और नाश्ता ही खाना सबका हो गया था। मेरे हस्बैंड जी चले गए थे, उनको भी स्कूल जाना था, स्कूल क्या कुछ काम था ऐसा ज़रूरी जहाँ जाना पड़ा था, तो उनका बस वेट था खाने का, उनके लिए खाना का इंतज़ार कर रही थी। बाकी सब लोग खाना खा चुके थे, तो बस दीदी आ गई तो मैंने चाय बनाई और थोड़ी सी डब्बे में नमकीन ख़त्म हो गई थी, तो ये वाली नमकीन निकाली। जो आलू के लच्छे होते हैं ना, उसमें ड्राई फ्रूट्स होते हैं, वो वाली नमकीन थी। तो नमकीन निकाल के मैंने डब्बे में भरी और सबके लिए चाय की, करीब पाँच या छः कप मैंने चाय की। और ठंड इतनी ज़्यादा थी कि कुछ भी करने का मन नहीं होता है, लेकिन हाँ करना तो होता ही है, क्योंकि ज़िम्मेदारी है तो सारे काम मुझे ही करने होते हैं। तो बस यहाँ चाय वाय पीने की पी लूँगी मैं। और साल के आखिरी दिन मैंने काफ़ी सारे काम किए, सोचा था कि ये करूँगी वो करूँगी, लेकिन कुछ ही काम हो पाए। और ये देखिए चाय मैं ना चम्मच से दूसरे कप में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। तो और यहाँ पर चाय वगैरह पीने के बाद फिर आ गई थी मैं अपने रूम में, जो मैंने करवा चौथ पे मेरे हस्बैंड जी ने मुझको साड़ी गिफ्ट की थी। कब से मैंने फॉल ला के रखी हुई थी, करीब हो गया था एक डेढ़ महीना, और फॉल लगाने का नंबर नहीं आ पा रहा था। तो मैंने सोचा चलिए आज मैं लगाती हूँ, मैं नई साल के पहले दिन इसको पहनूंगी, देखती हूँ पहन पाती हूँ कि नहीं पहन पाती हूँ। कोशिश तो कर रही हूँ कि हाँ पहनूंगी। अब देखती हूँ, सूट भी तैयार कर लिया है और साड़ी भी तैयार कर ली है और मैंने फॉल लगा के तैयार कर ली थी। एक घंटे में मेरी फॉल रेडी हो गई थी। फॉल लगाने के बाद ना फिर मैं इसको तह बना के फिर जाऊँगी कमरे में रखने, और फिर देखती हूँ, क्योंकि शाम हो चुकी थी, बज गए थे करीब। फॉल तो मेरी साढ़े चार बजे तक लग गई थी, फिर रखी रही थी कमरे में काफ़ी देर तक। और चाय वाय पी इसी बीच में, चाय वाय पीने के बाद ना फिर मैं आरती करने का टाइम हो गया था, करीब बज गए थे साढ़े पाँच। तो यहाँ पर मैं कमरे में अपने बेडरूम में से निकल के अंदर वाले कमरे में जा रही हूँ, जहाँ पर ना मुझे अपनी साड़ी को रखना है कवर्ड में। तो बस फटाफट मैंने हैंगर उतारा और उस पर साड़ी को टांगा, और अब मुझे चलाना जलाना है दिया शाम का।
दिया जलाने के बाद फिर देखती हूँ मैं क्या करती हूँ, क्योंकि शाम का खाना भी बनाना था और खाने में देखूँगी क्या बनाऊँगी, क्योंकि कुछ सब्ज़ी दोपहर की रखी हुई थी और हस्बैंड जी अभी भी नहीं आए थे, क्योंकि आज उनको ऐसा काम बता दिया कि वो आउट ऑफ़ स्टेशन चले गए। फिर फ़ोन किया था, उनसे पता किया तो फिर वो करीब रात को साढ़े आठ बजे के करीब आए। तो तब तक मैं उनका वेट ही करती रही, मम्मी पापा जी को खाना पीना बना के खिला दिया था। तो यहाँ पर दिया बाती कर रही हूँ मैं शाम की आरती। देखो डाइनिंग टेबल पर ना फ़ोन रख दिया है तो ये चम्मच स्टैंड रखा हुआ है, वो भी आ रहा है। मैं ना घर में जब ब्लॉगिंग करती हूँ ना तो किसी को मेरे घर में अभी तक नहीं पता है, बस मेरी बेटी को पता है कि मैं ब्लॉगिंग करती हूँ और घर में मेरे ना पसंद नहीं है ज़्यादा तो मैं ना चुपचाप से भी मोबाइल रख के कर लेती हूँ, मुझे अच्छा लगता है। आ, मैं इस, इसी बहाने मेरा ये काम है और मैं बिज़ी रहने लगी हूँ तो पर फिर हाँ फिर सासू माँ जी के लिए मैंने बनाई चाय। चाय उन्होंने बोला कि मुझे ठंड लग रही है, मेरे लिए गुड़ की चाय बनाओ। तो फिर मैंने ना गुड़ की चाय बनाई। गुड़ की चाय ना मेरी फट जाती है अगर मैं साथ में ही गुड़ डाल देती हूँ। और अलग से मैं दूध को बॉईल कर लेती हूँ और जो गुड़ डाल के पानी को अलग बॉईल कर लेती हूँ तो नहीं फटती है। तो बस उन्होंने बोला था कि दालचीनी और इलायची वगैरह सब डाल देना तो बस वही मैंने मसालदानी खोली और सारी चीज़ें डाली। मैं मैं ना मसाला बना के रख लेती हूँ, इस बार ना मैंने मसाला नहीं बना पाया है, क्योंकि काम इतने सारे हो जाते हैं, कुछ चीज़ें तो बिल्कुल भी याद नहीं रहती हैं। और मुझे ना पानी पीना तभी याद आता है जब मैं चाय बनाती हूँ तो डेली मैं बस चाय बनाते टाइम ही एक गिलास पानी ज़रूर पीती हूँ। वैसे ना मैं खड़े होकर ज़्यादा पानी नहीं पीती हूँ, बैठ के ही पीती हूँ, लेकिन हाँ किचन में बैठने का कुछ है नहीं, चेयर वगैरह रख लूँ तो बैठ भी जाऊँ, लेकिन चेयर मैं नहीं रखती हूँ, बहुत स्पेस घिर जाता है किचन में। तो बस यहाँ पर रात के खाने की भी तैयारी कर रही हूँ साथ ही साथ। मम्मी जी ने बोला था दाल बना लो और सब्ज़ी वगैरह बनी हुई रखी थी दोपहर की। तो दाल यहाँ पर मूंग की निकाल रही हूँ मैं, उसको भिगो दूँगी थोड़ी देर। जब तक चाय वगैरह पियेंगे हम लोग, तब तक दाल भी भीग जाएगी और चाय पी लेंगे। तो यहाँ पर मूंग की दाल है, साफ़ की हुई दाल रखी हुई है और ये देखिए तेज़ पत्ता भी डाल रही हूँ एक चाय में। और आज ना मेरी तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं थी, काम मैंने बहुत सारे किए थे तो थकान थकान सी महसूस हो रही थी। तो ये ब्लॉग जो ना बहुत लेट हो गया था मुझे पोस्ट करने में और ठंड भी बहुत थी तो बार बार पानी में हाथ धो ना तो सर में दर्द होने लगा था पानी में हाथ दे दे के बार बार। कितना भी ताज़ा पानी या गर्म पानी ले लो, लेकिन ठंडा पानी फिर भी हो ही जाता है। तो बस दाल यहाँ पर ना मैंने भिगो दी है और ये जब तक फूलेगी ना तब तक हमारी चाय वगैरह पियेंगे तब तक फूल जाएगी। तो ये देखिए बिल्कुल काढ़ा जैसी बन गई है चाय, इसमें गुड़ डाल दी, बिल्कुल काली काली हो गई है। और एक तरफ मैंने दूध अलग से बॉईल कर लिया है।
ये दूध है, अलग बॉईल कर लिया है और जो चाय खोल गई है उसमें मिक्स कर दूँगी और मैं उसको ना फिर ज़्यादा देर बॉईल नहीं करूँगी, बस छान लूँगी तुरंत ही, क्योंकि दूध भी बॉयल था और चाय भी बॉयल हो गई है। वैसे ना मैं क्या करती हूँ कि आधी चीनी आधी गुड़ डाल के बनाती हूँ, या फिर चाय पूरी बना लेती हूँ और गुड़ लास्ट में जब गैस को बंद कर देती हूँ उसके बाद इसमें मिक्स करती हूँ। तो यहाँ पर मम्मी जी को चाय देने जा रही थी, जो प्लेट में रखी हुई है वो मम्मी जी का कप है, बाकी हम और मुझे और मेरी बेटी को थोड़ी थोड़ी पीनी थी। तो मम्मी जी अपनी रजाई में बैठी हुई हैं। आजकल इतनी ठंड हो रही है कि रजाई से निकला ही नहीं जा रहा है। तो उन्होंने अपनी चाय उठा ली थी और फिर ये फ्लावर मुझे बड़े अच्छे लग रहे थे तो मैंने थोड़े से कैप्चर कर लिए। और हमारी दाल भी बन गई थी, मैंने दाल बना ली थी, उसके बाद मैंने वीडियो शूट किया। और ये हमारी दोपहर की सब्ज़ी रखी हुई थी क्योंकि हस्बैंड जी के लिए बनाई थी, वो आए नहीं थे। फिर यहाँ पर मैं बनाए ले रही हूँ रोटियाँ और बेटी को मुझ पर आ गया तरस, वो भी आ गई किचन में, होली लाओ मम्मा मैं सिकवा लेती हूँ, फटाफट फटाफट से हो जाएगा। तो बेटियों को बहुत अपने माँ बाप की लगती है, मुझे भी बहुत लगती है, सबको ही लगती होगी। तो बस यहाँ पर मैं बनाती जा रही हूँ, वो सेक के फटाफट गरम गरम देती जा रही है। फिर हो गया था टाइम लड्डू को सुलाने का, भोग लगाने का, तो बस यहाँ पर सुला दिया है उनको भोग लगा के। फिर रात को ग्यारह बजे बेटी को याद आया कि मुझे डोसा खाना है, तो उसके लिए रात को मैंने ना चावल और दाल भिगोए, रात को भीगने रख दिए थे। मुझे फर्स्ट जनवरी को डोसा खाना है, मम्मा डोसा बना देना। तो मैं रात को ग्यारह बजे चावल धो के और भिगो दिए मैंने दाल और चावल। और फिर बारह एक बजे तक हम लोग जगे, न्यू ईयर सेलिब्रेट किया, बस सिंपल सादा तरीके से अपना सब पे फ़ोन, सबसे फ़ोन वोन पे बात की। और ये दाल है, एक कटोरी दाल और चार कटोरी चावल और थोड़ी सी चने की दाल भी भिगोई थी मैंने, क्योंकि सुबह को चीला भी बनाने हैं। फिर बेटे की निकाली थी न्यू ईयर पार्टी की वीडियो हॉस्टल से, बस मैंने वो भी ऐड कर दी इसमें। I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और मुझे सपोर्ट कीजिएगा, मेरे प्लीज़ चैनल को व्यूज़ बढ़ाइएगा। तो मिलती हूँ नेक्स्ट और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching and take care.